नमस्कार दोस्तों, आपका अपने चैनल Manoj Gupta Academy में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग कक्षा सातवीं के गणित में पाठ ग्यारह वृत्त का प्रश्नसंग्रह तिरालीस करने वाले हैं। सो दोस्तों अभी तक आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो please subscribe our channel, like कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। दोस्तों बाकी विषय के भी प्रश्नोत्तर के वीडियो बना करके अपलोड किया गया है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया, आप लोग वहां पर जाकर के देख सकते हैं। तो आइए अब हम चालू करते हैं प्रश्नसंग्रह तिरालीस। प्रश्नसंग्रह तिरालीस को करने के पहले हम लोग उसके कुछ बेसिक पार्ट देख लेते हैं। देखो यहाँ पे क्या लिखा है, आओ थोड़ा याद करें। याद करें का मतलब ये क्या दिया गया है, वृत्तखंड। हम लोगों ने छठवीं में पढ़ा है आर्क ऑफ the circle, वृत्तखंड को हमने पढ़ा है। यहाँ पे देखो ये जो है ये एक प्रकार का क्या है, चूड़ी दिया गया है। देखो यहाँ पे क्या लिखा है, संलग्न आकृति में प्लास्टिक की एक वृत्ताकार चूड़ी दिखाई गई है। समझो कि यह चूड़ी ए तथा बी बिंदुओं पर टूट गई है। मतलब देखो ये चूड़ी जो है यहाँ से और यहाँ से ये दोनों टूट गई, मतलब ये टूटने के बाद कुछ इस तरीके से अलग अलग हो जाएगा। तो चित्र में चूड़ी को वृत्त के संदर्भ में क्या कहेंगे, मतलब अगर ये चूड़ी है, चूड़ी क्या होती है, वृत्ताकार होती है। ये जब चूड़ी टूट गई है तो ये जो ये वाला भाग है या तो ये वाला भाग है, इसको हम लोग क्या कहेंगे, तो इसको क्या कहेंगे, इसको कहेंगे लघु वृत्तखंड। क्या कहेंगे, लघु वृत्तखंड। और इसको क्या कहेंगे, इसको कहेंगे दीर्घ वृत्तखंड। वही चीज यहाँ पे भी दिया गया। देखो यहाँ पे ए और यहाँ पे बी से ये कटा हुआ है या बोला जा सकता है टूटा हुआ है। तो देखो ए वाई बी, इसको क्या बोलेंगे, चाप ए वाई बी बोलेंगे। चाप ए वाई बी जो होगा ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा दीर्घ वृत्तखंड। और चाप ए एक्स बी जो होगा वो क्या हो जाएगा, लघु वृत्तखंड। और अगर यहाँ पे देखोगे, देखो ये आर और ये टी से कट रहा है ना, तो ये देखोगे ये वाला ये जो हिस्सा है आर वाई टी और यहाँ पे चाप आर एक्स टी, ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा अर्धवृत्तखंड। और क्या दिया गया देखो, केंद्रीय कोण और चाप का माप। देखो चाप तो हम लोगों को पता है ये वाला होता है, ये चाप होता है, तो मतलब ये क्या हो जाएगा, इसका नाम क्या दोगे, चाप ए जेड बी। लेकिन यहाँ पे ये चाप का माप तो हो गया, लेकिन यहाँ पे केंद्रीय कोण, केंद्रीय कोण का मतलब क्या हो गया, ये वाला कोण का माप। तो कभी भी याद रखना कि ये वाला जो कोण का माप होता है, मतलब कोण ए ओ बी का जो माप होगा वो किसके बराबर होगा, चाप ए जेड बी के बराबर होगा। देखो यहाँ पे लिखा है कोण ए ओ बी यह चाप ए जेड बी से संबंधित केंद्रीय कोण है। चाप द्वारा बने केंद्रीय कोण का माप उस चाप के माप के बराबर होता है। मतलब ये अगर अस्सी अंश है तो इसका भी माप कितना हो जाएगा, अस्सी होगा। अगर ये नब्बे है तो इसका कितना हो जाएगा, नब्बे हो जाएगा। यहाँ पे देखो क्या दिया गया है, लघु चाप का माप उससे संबंधित केंद्रीय कोण के माप के समान होता है, मतलब बराबर होता है।
और अगर हमको दीर्घ चाप का माप निकालना है तो संगत लघु चाप का माप तीन सौ साठ में से माइनस करना पड़ेगा, और अर्धवृत्त का माप जो होता है वो एक सौ अस्सी अंश होता है। तो आप लोगों को ये तीन चीज याद रखनी है कि लघु चाप का माप उसके केंद्रीय कोण के माप के बराबर होता है, दीर्घ चाप का माप तीन सौ साठ माइनस संगत लघु चाप का माप होता है, और अर्धवृत्त का माप एक सौ अस्सी अंश होता है। अब हम prashna Sangah तिरालीस करते हैं। prashna Sangah तिरालीस में दिया क्या गया, पहले प्रश्न में दिया गया सही विकल्प चुनो, मतलब यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया, हमको यहाँ पे चुनना है। यदि चाप ए एक्स बी तथा चाप ए वाई बी परस्पर संगत चाप हो और माप चाप ए एक्स बी बराबर एक सौ बीस अंश हो तो माप चाप ए वाई बी कितना होगा। तो यहाँ पे देखो हम लोग पहले बना लेते हैं ए बी, यहाँ पे क्या दिया गया A Y B, A Y B हमको निकालना है और ये हो जाएगा ए एक्स बी हो जाएगा। तो अब यहाँ पे ध्यान दोगे ए एक्स बी हमको कितना दिया गया एक सौ बीस, तो इसका मतलब क्या हो गया, ये जो ए एक्स बी है ये हमको दिया गया एक सौ बीस अंश और ये ए वाई बी ये बड़ा वाला निकालना है। तो हमारे पास फॉर्मूला है दीर्घ चाप का माप बराबर तीन सौ साठ अंश माइनस संगत लघु चाप का माप, चाप का माप, ये हमारा फॉर्मूला है। तो देखो कि दीर्घ चाप क्या बन रहा है, माप चाप, दीर्घ चाप मतलब बड़ा वाला, तो ये क्या बन रहा है ए वाई बी बराबर तीन सौ साठ अंश माइनस संगत लघु चाप क्या बनेगा, माप चाप ए एक्स बी बनेगा, इस तरीके से बनेगा। देखो दीर्घ चाप कहाँ से आया, देखो बड़ा वाला चाप कौन सा है ए वाई बी है और छोटा वाला चाप क्या है ए एक्स बी है। तो यहाँ पे हो जाएगा तीन सौ साठ माइनस, देखोगे यहाँ पे ए वाई बी का मान निकालना है और ए एक्स बी कितना दिया गया एक सौ बीस अंश दिया गया, ये हो जाएगा एक सौ बीस अंश। तो तीन सौ साठ अंश में से एक सौ बीस अंश गया तो कितना हो जाएगा दो सौ चालीस अंश। तो यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा माप चाप ए वाई बी बराबर दो सौ चालीस अंश। तो हमारा Uttar कौन सा आएगा, तीसरा वाला Uttar आ जाएगा दो सौ चालीस। अब हम अगला प्रश्न करते हैं। दूसरे प्रश्न में क्या दिया गया, संलग्न आकृति के ओ केंद्र वाले वृत्त में वृत्त के कुछ वृत्तखंड दिखाए गए हैं, उनमें से वृत्त के लघु चाप, दीर्घ चाप और अर्धवृत्त चाप के नाम लिखो। तो यहाँ पे सबसे पहले लिखते हैं लघु चाप के नाम, लघु चाप के नाम। तो हमको यहाँ पे देखो लघु चाप बोला गया, तो लघु चाप का मतलब क्या हो गया, छोटा छोटा चाप। तो ये पहले आ जाएगा चाप पी एक्स क्यू, चाप पी एक्स क्यू, देखो ये वाला आ गया। उसके बाद इसके अंदर देखो ये छोटा सा है पी एक्स है, यहाँ पे लिखोगे चाप पी एक्स। उसके बाद में एक्स क्यू, चाप एक्स क्यू। उसके बाद में देखो चाप क्यू वाई, चाप क्यू वाई। उसके बाद में चाप आर वाई, फिर चाप पी आर। देखो आर वाई ये वाला और पी आर ये वाला। अब दीर्घ चाप लिखते हैं, तो यहाँ पे लिखो दीर्घ चाप के नाम। दीर्घ चाप में क्या आएगा, जो बड़ा रहे, तो यहाँ पे देखो बड़ा पहले यहाँ से पकड़ते हैं पी से, तो क्या आ जाएगा पी क्यू आर। यहाँ पे लिखो चाप पी क्यू आर। उसके बाद में अगर यक्स से पकड़ेंगे तो यहाँ से यक्स क्यू आर भी लिख सकते हैं, चाप एक्स क्यू आर। अब यहाँ से क्यू से पकड़ोगे तो क्या हो जाएगा, क्यू आर पी लिख सकते हैं, चाप क्यू आर पी। अब यहाँ से वाई से पकड़ोगे तो क्या हो जाएगा, वाई पी क्यू, कुछ भी लिख सकते हो, चाप वाई पी क्यू। अब यहाँ से आर से पकड़ोगे तो क्या हो जाएगा, आर क्यू वाई लिख सकते हो, चाप आर क्यू वाई। अब यहाँ पे अर्ध वृत्त चाप के नाम। अर्धवृत्त में क्या आएगा, जो आधा वृत्त दिखाता है, तो यहाँ पे देखोगे ये क्यू से ये आर में है ना, ये क्या लिखो, चाप क्यू पी आर। यहाँ पे लिखोगे चाप क्यू पी आर एक बनेगा, और दूसरा क्या बनेगा, चाप क्यू why are. यहाँ पे लिखोगे चाप क्यू why are. इसी तरीके से करना है। अब हम अगला करते हैं। तीसरे प्रश्न में क्या दिया गया, संलग्न आकृति के ओ केंद्र वाले वृत्त में लघु चाप पी एक्स क्यू का माप एक सौ दस अंश है, तो दीर्घ चाप पी वाई क्यू का माप ज्ञात करो। तो हम लोग को पहले क्या दिया गया है, ओ केंद्र वाले वृत्त में लघु चाप क्या दिया गया है, पी एक्स क्यू ये दिया गया, ये कितना दिया गया है, एक सौ दस अंश। और यहाँ पे पी वाई क्यू का निकालना है, तो यहाँ पे वाई लिख दोगे, इस तरीके से बनेगा हमारा आकृति। तो यहाँ पे लिखोगे दीर्घ चाप का माप बराबर तीन सौ साठ अंश माइनस संगत लघु चाप का माप, लघु चाप का माप। यहाँ पे इसका नाम लिख दो। दीर्घ चाप क्या है? ये है माप चाप पी वाई क्यू बराबर तीन सौ साठ अंश माइनस संगत लघु चाप क्या हो जाएगा? माप चाप पी एक्स क्यू, तो ये हो जाएगा तीन सौ साठ अंश माइनस माप चाप पी एक्स क्यू कितना दिया गया? एक सौ दस अंश, तो तीन सौ साठ में एक सौ दस अंश जाएगा तो कितना हो जाएगा? दो सौ पचास अंश हो जाएगा। ये हो जाएगा माप चाप पी वाई क्यू बराबर हो जाएगा दो सौ पचास अंश। तो इसके उत्तर में लिखोगे दीर्घ चाप पी वाई क्यू का माप दो सौ पचास अंश है। तो दोस्तों इसी तरीके से करना था। दोस्तों आज हमारे यहाँ पे प्रश्नसंग्रह तिरालीस कंप्लीट हुआ। दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट बॉक्स पे जरूर लिख करके बताइए, और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए ताकि उनको भी प्रश्नसंग्रह तिरालीस मिल सके, और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार दोस्तों।